So hello students, welcome to D71 academy. आज हम बात करेंगे linear equations की। Linear equations in two variables. Two variables क्यों? यहाँ जैसे आपको दिख रहे हैं x and y, ये दो वेरिएबल्स हैं। अगर आपको x और y की वैल्यूज फाइंड आउट करनी है कन्वेंशनल तरीके से तो हमारा अप्रोच थोड़ा सा लंबा होता है, एकेडमिक अप्रोच थोड़ा सा लंबा होता है, कंपटीशन में या olympiad exams में ये नहीं चलता है। तो आपको ज़रूरत है एक क्विक और स्मार्ट अप्रोच की, जो आज आप सीखने वाले हैं। आप फ्लैश में x and y की वैल्यूज निकालते हैं। सो स्ट्रेट वे हम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। सो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में मैंने टोटल फाइव क्वेश्चंस लिए हैं। यहाँ पर जो तीन क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं ये हम सॉल्व करेंगे नॉर्मल ट्रिक से। यहाँ पर जो दो क्वेश्चंस दिख रहे हैं ये थोड़ा सा लेंदी दिख रहे हैं, लेकिन बहुत इजीली सॉल्व हो जाएंगे। यूज करेंगे हम शून्यम सूत्रा को, जो लिया गया है वैदिक मैथमेटिक्स से। सो स्टूडेंट्स, अभी लेते हैं हम पहला क्वेश्चन और अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखिए ये दो इक्वेशंस हैं, यहाँ पर हमको x and y की वैल्यू निकालनी है। तो ये ट्रिक काम कैसे करती है? मान लीजिए हमें x की वैल्यू निकालनी है, तो हम इसको लिखेंगे न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर। हमें न्यूमरेटर निकालना है और डिनोमिनेटर निकालना है। अगर y की वैल्यू निकाल रहे होते तो भी हमें न्यूमरेटर डिनोमिनेटर निकालना पड़ता। हमें एक वेरिएबल इजीली पता कर लेना है इस ट्रिक से, उसके बाद में उसको हम किसी भी इक्वेशन में पुटअप कर देंगे और दूसरे वेरिएबल की वैल्यू आ जाएगी। सिंपल सा अप्रोच रहेगा हमारा। अब ये न्यूमरेटर निकलेगा कैसे, डिनोमिनेटर निकलेगा कैसे, इसको ध्यान से समझो। हमें x की वैल्यू निकालनी है, इस वजह से इस x को तो भूल जाइए। आप काम शुरू कर देंगे y से, ऊपर वाले y को मार कर दीजिए। ये स्टार्टिंग पॉइंट रहेगा न्यूमरेटर निकालने में भी, ये स्टार्टिंग पॉइंट रहेगा डिनोमिनेटर निकालने में। स्टार्टिंग पॉइंट का मतलब क्या है, यहां पर जो वेरिएबल दिख रहा है इसका कोफिशिएंट क्या है, ये जो नंबर दिख रहा है ये कोफिशिएंट है। जैसे ये वेरिएबल है और इसके साथ में जो नंबर लिखा हुआ है ये कोफिशिएंट है। तो जो इस वेरिएबल का कोफिशिएंट है इसका मल्टीप्लाई करेंगे हम इस कांस्टेंट में। ये दो कांस्टेंट हैं इन इक्वेशंस में, इसमें आपको कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। तो हम शुरुआत कैसे करेंगे, जो y हमने जो स्टार्टिंग पॉइंट लिया उसका जो कोफिशिएंट है इसका मल्टीप्लिकेशन इस कांस्टेंट में, तो थ्री सिक्स एटीन हमने लिख दिया, मल्टीप्लाई जस्ट, उसके बाद माइनस इस कांस्टेंट का मल्टीप्लिकेशन y के कोफिशिएंट में, इधर है सत्रह और इधर y का कोफिशिएंट क्या है दो, तो सत्रह दूनी चौंतीस, लेकिन ये दो जो है ये माइनस में है, इस वजह से सत्रह का मल्टीप्लिकेशन माइनस दो में होगा, तो सत्रह दूनी माइनस चौंतीस हो गया जब आप माइनस में करेंगे।
आपको साइन का ध्यान रखना है। यहां हमने साइन का ध्यान क्यों नहीं रखा, क्योंकि तीन प्लस में था, छह भी प्लस में था, तो प्लस प्लस का मल्टीप्लिकेशन तो प्लस ही होता है, लेकिन जब प्लस और माइनस का मल्टीप्लिकेशन आप करेंगे तो थोड़ा सा ध्यान रखना है। ओके, अभी डिनोमिनेटर की बात करते हैं। डिनोमिनेटर में हम कांस्टेंट को नहीं लेते, हम फिर से स्टार्टिंग पॉइंट पे आएंगे और इन दोनों का आपस में मल्टीप्लिकेशन करेंगे। वेरिएबल का मल्टीप्लिकेशन नहीं, उनके कोफिशिएंट का, मींस नंबर्स का। तो थ्री थ्री जा नाइन, फिर से माइनस और इन दोनों का आपस में मल्टीप्लिकेशन, कहने का मतलब x और y के कोफिशिएंट का, तो ये हो गया टू और ये माइनस टू, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन हो गया माइनस फोर। इसमें कोई समस्या आपको नहीं होनी चाहिए। तो x की वैल्यू क्या आ गई, 18 प्लस थर्टी फोर, 18 प्लस थर्टी फोर अपान नाइन और ये हो गया प्लस फोर। 18 प्लस थर्टी फोर हो गया 30, 40 और 12, 40 और 12 हो गया बावन, बावन बटे तेरह, x की वैल्यू आ गई चार। ये सारा कुछ कैलकुलेशन आप मेंटली कर सकते हैं, पहला क्वेश्चन है इसलिए इतने डिटेल में समझा रहा हूं आपको। ओके, जब x की वैल्यू चार आ गई, आप किसी में भी पुटअप कर दीजिए, y की वैल्यू आ जाएगी। ओके, यहां पर पुटअप करते हैं चार, तो ये हो गया आठ, ये टोटल वैल्यू एट हो गई। एट उधर गया, कितना बचा, सेवनटीन माइनस एट नाइन बचा, तो थ्री वाई इक्वल टू हो गया नाइन, तो y इक्वल टू थ्री। कितना आसान था, x की वैल्यू चार और y की वैल्यू तीन। इतना कुछ डिटेल में आपको करने की जरूरत नहीं है, आप सीधे मेंटली कैलकुलेशन करके यहां पर पहुंच सकते हैं बावन बटे तेरह और वैल्यू आपको मिलेगी फोर। उसको जस्ट आप यहां पर पुटअप कीजिए, आपको y की वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है, मैं सारा कुछ निकालता हूं, सेकेंड क्वेश्चन लेंगे तब आपकी क्लैरिटी बढ़ेगी। ठीक है, इसको मैं जस्ट फिर से प्लेस करता हूं इसकी जगह पे और सेकेंड क्वेश्चन लेते हैं अभी। सो सेकेंड क्वेश्चन हम देखेंगे अभी। यहां पर मान लीजिए हम x निकालते हैं, x इक्वल टू क्या, वही न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर। x की वैल्यू निकालनी है तो x को तो भूल जाइए, स्टार्टिंग पॉइंट आपका क्या होगा, y ही होगा। न्यूमरेटर हमें निकालना है तो जो y का कोफिशिएंट है यहां पर, इसको हम इस कांस्टेंट के साथ में मल्टीप्लाई कर देंगे। दोनों प्लस में है तो कोई परेशानी नहीं, बारह पांच साठ हो गया मल्टीप्लिकेशन। फिर माइनस का सिंबल हम प्लेस करेंगे। ओके, उन्नीस त्रिका सत्तावन, दोनों प्लस में है इस वजह से कोई परेशानी नहीं। सिंपल इसका इसका मल्टीप्लिकेशन, इसका इसका मल्टीप्लिकेशन, दोनों का माइनस ये लिखा गया है। अभी डिनोमिनेटर हमें निकालना है तो हम क्या करेंगे, अभी ये कांस्टेंट छोड़ दीजिए, ये काम हो गया हमारा, ठीक है, न्यूमरेटर के लिए। अभी हमें डिनोमिनेटर निकालना है तो हम करेंगे क्या, इसका इसमें मल्टीप्लिकेशन, स्टार्टिंग पॉइंट हमेशा यही रहेगा न्यूमरेटर के लिए भी डिनोमिनेटर के लिए भी। तो पांच दूनी दस माइनस लगाएंगे आप और इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन मींस x के कोफिशिएंट का मल्टीप्लिकेशन और y के कोफिशिएंट का, तीन और तीन का मल्टीप्लिकेशन हुआ नाइन, वैल्यू कितनी आ गई, साठ में सत्तावन माइनस करेंगे तीन, ये तो वन है, कहने का मतलब x की वैल्यू आपको मिली तीन। किसी एक में पुटअप कर दीजिए x की वैल्यू, तो ये कितना हो गया, थ्री थ्री जा nine plus five y equal to nineteen, तो फाइव वाई इक्वल टू क्या हो गया, ये नाइन इधर जाएगा तो टेन, y की वैल्यू आपको मिल गई टू। फ्लैश में ये क्वेश्चंस होते हैं, आपको समझा रहा हूं इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है। तो x की वैल्यू आपको मिली थ्री और y की वैल्यू आपको मिलती है टू। मैं इसको निकालता हूं और नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे आगे। सो ये रहा हमारा थर्ड क्वेश्चन, इसको देखते हैं। ट्रिक बहुत ही सिंपल है, बस आपको सारा कैलकुलेशन मेंटली ही करना है, तब आप टाइम बचा पाएंगे। देखिए यहां पर हमें x की वैल्यू निकालनी है, वही न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर। x की वैल्यू निकालनी है तो x को भूल जाइए, स्टार्टिंग पॉइंट हमारा ये होगा। ओके, न्यूमरेटर निकालते हैं, y के कोफिशिएंट का मल्टीप्लिकेशन इस कांस्टेंट में कर देते हैं, 100 का मल्टीप्लिकेशन तीन में हो गया तीन सौ, माइनस इसका मल्टीप्लिकेशन इधर तीस का मल्टीप्लिकेशन सत्रह में, सत्रह तीन इक्यावन, पाँच सौ दस डिवाइडेड बाई, अभी डिनोमिनेटर निकालते हैं, स्टार्टिंग पॉइंट हमारा यही रहेगा। तो इस y के कोफिशिएंट का मल्टीप्लिकेशन इस x के कोफिशिएंट से, बाईस का मल्टीप्लिकेशन तीन में हुआ छाछठ माइनस अभी x के कोफिशिएंट का मल्टीप्लिकेशन y के कोफिशिएंट में, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, पांच सौ दस में तीन सौ गया, कितना बचा दो सौ दस, लेकिन माइनस का, क्यों? क्योंकि माइनस का पांच सौ दस है, बड़ा नंबर है, डिवाइडेड बाई छाछठ माइनस एक सौ छत्तीस कितना बचा सत्तर, सत्तर भी माइनस में, ये माइनस ये माइनस कैंसिल हो गया, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, सात त्रि इक्कीस, एक्स की वैल्यू आ गई तीन, एक्स की वैल्यू आपको तीन मिल गई, आप यहां पर पुटअप कर दीजिए, कितना हो गया आठ त्रिक चौबीस हो गया, चौबीस, तो थ्री वाई इक्वल टू कितना हो गया तीस माइनस ये इधर जाएगा चौबीस तो ये बचेगा छह, तो y की वैल्यू दो, x की वैल्यू तीन और y की वैल्यू दो। सिंपल सा अप्रोच है, बस आपको करेक्टली यहां पर हैंडल करना है। ये कैलकुलेशन मेंटली होना चाहिए आपको, ये आपको रफ सीट में नहीं करना है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, मैं सारा कुछ निकालता हूं पहले। ओके, और अभी हम बात करेंगे अपने शून्यम सूत्र की और लेंगे इस क्वेश्चन को। सो इस क्वेश्चन को लेते हैं पहले और देखते हैं शून्यम सूत्र कैसे काम करता है। बहुत अच्छी ट्रिक है ये, वैदिक मैथमेटिक्स की एक ब्रांच है। ध्यान से देखिए, यहां पर इस क्वेश्चन में कुछ दिख रहा है आपको, ध्यान से देखिए, पांच और ये दस पे आप फोकस कीजिए। X के ये दोनों कोफिशिएंट हैं पांच और दस, इनको डिवाइड कीजिए, वैल्यू कितनी आई एक बटे दो, सॉल्व करने पे आ रही है आठ और ग्यारह, ये तो कुछ कटने नहीं जा रहा। अभी आप कांस्टेंट पे फोकस कीजिए, चालीस बटे अस्सी, इनका डिवीजन कीजिए, वैल्यू क्या मिली एक बटे दो। एक बटे दो कॉन्स्टेंट्स का रेशियो है और यहां पर जो x के कोफिशिएंट हैं दोनों इक्वेशन में पांच और दस, इनकी वैल्यू भी एक बटे दो है। शून्यम सूत्र यहीं पर काम करता है और शून्यम सूत्र कहता है कि जब आपको दो Linear equations दिए गए हैं जहां पर दो वेरिएबल इन्वॉल्व हैं, किसी वेरिएबल का यहां पर x को हमने देखा, उसके जो दो कोफिशिएंट हैं इनका रेशियो और जो कांस्टेंट हैं दोनों इनका रेशियो बराबर है। अगर ऐसी स्थिति बनती है तो जो अगला वेरिएबल बचा, यहां y बचा इस केस में, तो जो y है इसकी वैल्यू जीरो होगी। Y को आप जीरो पुटअप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर y आपको जीरो मिल गया तो अभी आप x की वैल्यू निकाल लीजिए, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। Y zero हो गया तो 5x equal to forty, तो x की वैल्यू आ गई एट, दैट्स ऑल। X की वैल्यू एट होगी और y की वैल्यू जीरो होगी। इतनी बात आपको समझनी पड़ेगी। मैं फिर से रिपीट करता हूं, यहां मैंने देखा इस इक्वेशन में ये जो दो इक्वेशन दिए गए हैं, यहां पर जो x का कोफिशिएंट है पांच और दस, इनका रेशियो एक बटे दो है। जो कांस्टेंट है इनका रेशियो भी एक बटे दो है, दोनों बराबर है। तो हम कह सकते हैं कि जो y है, जो बचा हुआ वेरिएबल है, इसकी वैल्यू जीरो होगी, डेफिनेटली जीरो होगी। यही शून्यम सूत्र बोलता है। अगर हमें y की वैल्यू मिल गई, उसको हमने जस्ट पुट अप कर दिया, किसी भी क्वेश्चन में आप कर दीजिए, तो हमें x की वैल्यू मिल जाएगी। यहां मिल गई एट। अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखेंगे और आपकी क्लैरिटी बढ़ जाएगी। ओके, इसको मुझे प्लेस करने दीजिए और नेक्स्ट क्वेश्चन को लेते हैं। अभी देखिए इस क्वेश्चन में आपकी क्लैरिटी बढ़ जाएगी कि शून्यम सूत्र कब काम करता है। शून्यम सूत्र काम तभी करेगा जब किसी वेरिएबल के कोएफिशिएंट का रेशियो कांस्टेंट के रेशियो के बराबर हो जाए। काफी क्वेश्चंस आपको मिल जाते हैं एग्जाम में, तो आप इनको इजीली सॉल्व कर पाएंगे। यहां देखिए X में तो कुछ ऐसा हो नहीं रहा है कि डिवीजन इजीली आपको दिख रहा हो। यहां पर आप देखिए 302 जो y का कोफिशिएंट है 302 906, यहां पर दिख रहा है 30 तिहाई नब्बे और दो तिहाई छह, कहने का मतलब ये एक बटे तीन का रेशियो सीधा सीधा दिख रहा है यहां पर एक बटे तीन, तीन सौ दो और नौ सौ छह में। यहां पर देखिए पंद्रह ते पैंतालीस, दस ते तीस, यहां भी एक बटे तीन का रेशियो दिख रहा है। अगर आप डिवीजन करेंगे तो यही मिलेगा, y के कोफिशिएंट का रेशियो और कांस्टेंट का रेशियो सेम है यहां पर। जब दो वैल्यू सेम हो गई तो हम बोल सकते हैं कि जो बचा हुआ वेरिएबल है, यहां कौन है, x बच गया, तो x की जो वैल्यू आएगी ये डेफिनेटली जीरो आएगी। पिछले वाले क्वेश्चन में x का रेशियो सेम हुआ था कांस्टेंट के रेशियो के, तो हमने y को जीरो कर दिया था। यहां y का रेशियो सेम हुआ है, कहने का मतलब y के कोफिशिएंट का रेशियो सेम हुआ है कांस्टेंट के रेशियो से, तो बचा हुआ वेरिएबल यहां x है तो x जीरो हो जाएगा, तो x की वैल्यू यहां जीरो पुटअप कर दीजिए, प्लस 302y बराबर 510, तो y बराबर कितना हो जाएगा, देखो सीधा सीधा आपको दिख रहा है तीन पचे पंद्रह, पांच बार जा रहा है, तो y की वैल्यू कितनी आ गई, पांच आ गई। अगर y की पांच आ गई, x की जीरो ऑलरेडी आप निकाल ही चुके हैं। तो ये एक सिंपल सा अप्रोच है जहां पर आप linear equations in two variables को इजीली सॉल्व कर सकते हैं इस मेथड का यूज करके। आपको सारा कैलकुलेशन बस मेंटली करना है, पेन पेपर की भी इनफैक्ट जरूरत नहीं है। जैसे ही आप चार पांच क्वेश्चन कर लेंगे तो आप पाएंगे कि ये ट्रिक बहुत ज़्यादा यूजफुल है। मैंने ऐसे बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं, L C M, S C F, multiplication की वेरियस ट्रिक्स, आपको डिस्क्रिप्शन में उसकी प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, उसको फॉलो कर लें, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगी। तब तक अच्छे से रहिए। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।